इस लोग के अनुसार हमें ब्रह्म महुरत में उठकर धर्म अर्थ और परमात्मा का ध्यान करना चाहिए ये समय भगवान के जागरण और परमेश्वर से संपर का समय होता है रात्री के अंतिम पहर का जो तीसरा भागे उसे ब्रह्म महुरत कहते हैं और निद्रत्या के लिए यही समय सास्त्रों में लिखा गया है स्वामी कौरंगबत के अनुसार हर एक दिन तीस महुरत होते हैं अगर उन तीस महुरत में सबसे ज़्यादा पावरफुल कोई महुरत है तो वो है ब्रह्म महुरत सूरे उदैसे ठीक 96 मिनट पहले ब्रह्म महुरत के शुरुआत होती है ब्रह्म महुरत में ऐसी कौन सी तावत है जिसके चलते हम जो भी अपनी जिन्दकी में पाना चाहते है या फिर हम जो भी अपनी जिन्दकी में अचीव करना चाहते है वो सब कुछ हम अचीब कर सकते हैं क्या सच में इस टाइम में ऐसा कुछ खास है क्या कोई ऐसी पावर है इस टाइम में जो इस समय को इतना खास और इतना पावर्फुल बनाती है मैं आपको गैरेंटी देता हूँ अगर आप सुबा 21 दिन ब्रह्म औरत में उठ गए तो आप अपनी लाइफ में आए हुए चेंजिस को देखकर बिलकुल तंग रह जाओगे तो आप सोच रहे होगे कि हमें केवाल 21 दिन के उठना है तो देखो इसके पीछे का रीजन यह है किसी भी आदत को बनने में या फिर छोडने में केवाल 21 दिन का टाइम लगता है इस वीडियो के एंड में मैंने सुबा चल दी उपने के लिए आपको कुछ टिप्स बताइए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना तो सबसे पहले बात कर लेते हैं ब्रहम मौरूत कब इस्टार्ट होता है तो एक्चोल में ब्रहम मौरूत की टाइमिंग हर जगे अलग- fantasyolor की टाइमिंग होती है हर city हर state में ब्रहम मौरूत की टाइमिंग differ करती है तो मैंने पहले भी इस टॉपिक के उपर वीडियो बनाया था तो मैंने जो लास्ट वीडियो बनाया था उसमें सबसे ज़्यादा कमेंट इस चीज के उपर आये थे कि ब्रहम मौरुत की एक्ट्वल टैमिंग क्या होती है तो सबसे पहले आपको अपने फोन का ब्राउजर खोलना है फिर जहाँ भी आप रहते हो उस ज़गा का नाम डालकर आपको सर्च करना है जैसे एक्जामपल लेते हैं कि मैं आग्रा में रहता हूँ तो फिर मैं सर्च करूँगा संराइज इन आग्रा तो देखो आगरा में sunrise हो रहा है 5.34 a.m. पर मतलब ठीक इससे 96 मिनिट पहले ब्रह्म माउरत की starting time होगी यानि कि 3.50 a.m. पर ब्रह्म माउरत स्टार्ट होगा अब ये इसका starting time होगया अब ending time की बात करते हैं तो अब इसकी starting time में हमें 48 minutes को add करना है यानि इसकी starting time है 3.58 a.m. की तो उसमें मैं 48 minutes को add करना है यानि ब्रह्म माउरत का समाब दोने का time है 4.46 a.m. तो ब्रह्म माउरत स्टार्ट होगा बिल्कुल 3.58 a.m. पर और end हो जाएगा 4.46 a.m. तो ये timing सिर्फ आगरा city के लिए थी तो आप भी अपनी city का ब्रह्म माउरत का time बिल्कुल ऐसे ही चेक कर सकते हो दोस्तों एक बात का ध्यान लगना sunrise हर अफ़ते हर देन change होता रहता है बस उसमें सिर्फ एक तुमिनिट का difference होता है आप उसको भी monitor कर सकते हो करागे वसत लक्षमी करमदे मूले सरसोती करमूले इस्तितो ब्रह्मा प्रभाते करदर्शनम यानि की ब्रह्म हूरत में उठने वाले लोग उत्साही और बुद्धिमान होते हैं और जो लोग देर तक सोते हैं उनका तेज देरे देरे कत्म हो जाता है और महारशी मनू के अनुसार तो ब्रह्म हूरते बुद्धियत यानि की हमें सिर्फ और सिर्फ ब्रह्म हूरत में ही उठना चाहिए पुरातन काल के तोरान हमारे शास्त्रों को फॉलो करना उस समय आनिवार रहे था और जो भी इसका पालन नहीं करता था उसके लिए दंड का विदान था ब्रह्म हूरते है नित्रा सापुन निशयकारणी ता करोती द्वेजू मोखाधबाद क्रिश्चेरणा शुद्यत यानि की ब्रह्म हूरत की नित्रा पुन्य का नाश करने वाली होती है आलस की वज़े से जो भी बिस्तर में पढ़ा रहता है उसे पाद क्रिश्च नामक वरत करके उसका प्राश्चित करना चाहिए महरिशी मनु के इस नियम का उस समय भगवान की तरह आदर के साथ पालन होता था सब्वे मानव से लेके राक्षस तक सब भी इस नियम को मानते थे भारती साहित के सबसे पुराने और एतियासिक करन्त श्री बालमीक रमायड में इस समय के बारे में सबसे सुन्दर और सबसे अच्छा वड़न किया हुआ है जब हनुमान जी जकत चन्नी माता की खोज में अशोक वार्ट का पहुचे थे तब वह रात्री का अंतिम पहड था मारशी पालमीक ने लिखा है इस प्रकार सीता की खोज करते करते रात्री थोड़ी शेश रह गई तब माता सीता को ढूड़ते ढूड़ते अनमान जी अशोक वाट का पहुँचे जहां उन्होंने वेद वयग्य के क्याताओं के मंतरोचारण की आवाज सुनी और आयरुवेद के अनुसार सुबह ब्रहम महुरत में उठकर टेलने से शरीड में संजीवनी सब्दी का संचार होता है और इसी वज़ा से इस समय बेहने वाली हवा को अमरितुल्य यानि अमरित के समान का गया है और अस्टंग हिरदे के अनुसार इस समय बेहने वाली वायू में प्राणपत नहित है यानि कि इस वायू के एक एकड़ में संजीवनी शक्ती बरियोई होती है यह वायू रातरी में चंदरमासे प्रत्वी पर अम्रित बिंदूओं को अपने साथ लेकर बेढ़ती है इसलिए शास्त्रों में इस वायू को फिर वायू के नाम से जाना जाता है जो व्यक्ति इस समय उठकर अपनी नीन का त्याग करता है और इस वायू का सेवन करता है, उनका स्वास सौंदर है और इस मेरा शक्ती बढ़ जाती है, मन उपसाहित हो जाता है और इसी के साथ उस इंसान को आत्मबल की प्राप्ति होती है अगर आज के modern science की माने तो सुभा के समय environment में pollution बिल्कु ना के बराबर होता है और सुभा के समय वातवरण में oxygen का level 41% जो कि किसी भी समय से सबसे अधिक होती है बढ़ते oxygen के levels की वज़ा से आपके brain और body में oxygen का intake बढ़ जाएगा और जिसके चलते आपकी health बिल्कु ठीक रहेगी और ऐसे समय में साफ सफाई करना निशेत बताया गया है अब next है पंच्च तद्व हमारा ये शरीर five elements यानि की पंच्च महाबूतों से मिलकर बना हुआ है air, water, fire, earth and ether यानि space और इनी five elements को आयरुवेदा में वाता, पिता, कफा के नाम से जाना जाता है सबसे पहले आता है वाता and वाता के जो primary elements है वो है air and space and next है पिता जो की बनाया fire and water से and last है कफा यानि की जो बनाया water and earth से आयरुवेदा की अनुसार सुबह दो से छे और शाम दो बजे से छे बजे के बीच वाता energy dominant होती है और इस समय के दोरान हमारी meditate, concentrate, visualize and create करने की ability बढ़ जाती है लेकिन आज कल के advanced generation है हमारी सब्विता और संस्कृति की धज्योणा रखी है और उनकी सोडने की timing ही ब्रह्म होरोस से start होती है देखो अगर आप नदी के बाव के साथ तेरोगे तो आपको किनारा जल्दी मिल जाएगा तो ठीक वैसे ही अगर आप इस nature के according काम करोगे तो ये nature भी आपकी मदद करेगा success पाने में इस समय को अध्यन के लिए सर्वोतम बताया गया है क्योंकि रात को आरम करने के बाद सुबह जब हम उठते हैं तब हमारे brain और body में एक freshness रहती है और सुबह के समय oxygen के level भी ज़्यादा होते हैं और जिसकी वज़ा से आपके brain को extra energy मिलती है और जिसके चलते आपकी concentrate and learning करने की capacity कई गुना तक बढ़ जाती है और हमारे वेदों में तो ब्रह्म हुर्थ का अलगी मैत्व है प्रातारत्न, प्रातरिश्व, दधाती, तन, चिकित्व, प्रतीक्रमा, निदेतो, तेन, प्रजान, बर्दमान, आयू, रायस, पोशेड, सचेत, सुवी, रह, यानी सुबह सूर्य उदे होने से पहले उटने वाले व्यक्ति का स्वास्त अच्छा रहता है इसलिए पुत्यमा लोग इस समय को फ्यर्थ नहीं कमाते सुबह चल्दी उटने वाला व्यक्ति, सुवस्त, सुखी, तागतवर और तीरकाही वाला होता है रिगवेदा, यदि सुर्य उदेतो नागा, मित्रो रेमा, सुवाती सविता भगव, यानी व्यक्ति को सुबह सुर्य उदे से पहले स्नान कर लेना चाहिए फिर उसके बाद भगवान की पूझा अर्चना करनी चाहिए इस समय की शुद्धवा से आपकी हेल्थ और वेल्थ बढ़ती है साम वेदा, उगंत सुर्यन, इवस्वताना, दुशिंता वर्च आद थे यानी सूरज उगने के बाद भी जो लोग अपना पिस्तर नहीं छोड़ते उनका तीच देरे देरे खत्म हो जाता है अधर्व वेदा, ब्रह्म हूर्द में उठकर हमें इन चारों एक्टिविटी में से किसी एक एक्टिविटी को जरूर परफॉर्म करना चाहिए मेडिटेशन, प्रेयर, लर्निंग, एंड मेनिफेस्टेशन टेक्निक आप सबाउटने के बाद, मेडिटेशन, यानि के ध्यान कर सकते हो या फिर आप भगवान से प्रे कर सकते हो अपकी अच्छी हेल्थ और वेल्थ के लिए देखो, अगर मैं बात करूँ मैनिफेस्टेशन टेक्निक की इस बुक को अपनी लाइफ में एक पार ज़रूर पढ़ना ये बुक हिंदी और इंग्लिश दोनों वर्जिन्स में एफिलेवल है लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके चेक करो तो अब बात करते हैं, हमें इस समय पर क्या नहीं करना चाहिए देखो इस टाइम पर नेगेटिव और सेक्श्वल थौर्ट तो दिमाग में आने ही नहीं चाहिए या फिर किसी से बहस करना, या फिर सुबा सुबा ही खाना खाना या सुबा सुबा ही ट्रैवलिंग के लिए जाना, ये सारी चीज़ है हमें बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए दोस्तो पुराने समय में ऐसा कहा जाता था कि ब्रहम मवरत में उठना आसन्या प्रनायम करने के बरापर होता है और दोस्तो यही नहीं बलके अमेरिका के फिलोसफ़र बेंजमिन फ्रेंकलिन ने भी कहा है अर्ली टु बेट, अर्ली टु राइज, मेक समयन, एल्दी, वेल्दी एंड वाइस और तुरिया के कुछ फेमस एथलीट्स और उंत्रपिनोस सुबा सुबा मॉर्णिंग में जल्दी उठते हैं ताकि वो अपने गोल्स और टागेट्स को सेट कर सकें यार आप लोग सोच रहोगे, यह सब तो ठीक है पर सुबा जल्दी उठे कैसे तो सनो, आपको रात को सोने से तो गंटे पहले आपको अपनी स्क्रीन टाइम को आफ कर देना है स्क्रीन टाइम से मेरा मतलब फोन, टीवी या फिर कोई इलेक्ट्रोनिक गैजट सोने से पहले आपको इन सब चीज़ों से एक कुछ दूरी बना के रखनी है क्योंकि ये सारी चीज़ें आपकी सरकेडियन रिदम को एफ़ेक्ट करती हैं क्योंकि एक अच्छे काम की शुरुआत एक अच्छे हदत के साथ होती है सुबह चल्दी उटना या फिर ना उटना ये आप तैकरोगी मेरे काम है सिर्फ आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देना अगर आपने एक बार सोच लिया कि आपको सुबह चल्दी उटना है तो फिर मैं क्या आपको कोई भी नहीं रुख सकता और ना उटने वाले के पास सौब आने और मैं हूँ केवी और I am on a mission मैं एक mission पर हूँ आप लोगों की अच्छे हल्दी मेरी पहली और आकरी priority है तो मैं इस वीडियो को यही पर end करता हूँ अगर कोई सवाल या बावाल आपको परिशान कर रहा है तो उसको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना मैं उसको reply जल से जल आपको दूँगा अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तु समझ गए न आपको क्या करना है तो भाई लोग अपना अपना समर्थन जरूर देना इस चैनल को आगे लिए जाने नो धन्यवाद और इसी के साथ This was KV signing out